गाइज इस video में बात कर लेते हैं Indus Towers लिमिटेड के बारे में। आज के दिन देख सकते हैं माइनस टू पॉइंट टू परसेंट ये आसपास गिरा है। और ये जो हम लोग चार्ट देख रहे हैं ये चार्ट है मंथली कैंडल्स का चार्ट, और शुरू से जब से ये लिस्ट हुआ है तब से अभी तक का चार्ट हम लोग देख रहे हैं। और क्लियरली दिख रहा है कि यहाँ से 2015 से जो इसमें फॉल आया है वो फॉल कभी भी रिकवर नहीं हुआ। तो ऑब्वियस सी बात है ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए तो कतई नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, Swing Traders अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो Swing Traders यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के बारे में प्लान कर सकते हैं, इसे एनालाइज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप देखेंगे इसका जो ये लो है, ये लो यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, तो तीन बार, ये तीसरी बार अभी उसी लो पे आया हुआ है। अगर इनकेस ये इसको बीट करके नीचे चला जाता है तो इसमें बहुत बुरा हाल होने वाला है। लेकिन अगर ये यहाँ से ऊपर जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ से ये थोड़ा सा रिकवर होता हुआ हल्का फुल्का दिख रहा है। तो अगर ये यहाँ से ऊपर जाने के, अ, अ, इंडिकेशंस देता है तो यहाँ पे Swing Traders ऐड कर सकते हैं कुछ स्टॉक्स। एंड जब ये अपर बॉलिंजर के आसपास इस तरह से अगर बाहर चला जाए तो वहाँ पे आप सेलिंग कर सकते हैं। लेकिन मेरा सजेशन अभी भी यही होगा कि इसमें से लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स और, अ, Swing Traders दोनों को बच के रहना चाहिए। अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो इस तरह के अगर आपको ऑप्शंस दिखें, जैसे ये बॉलिंजर से बाहर था, यहाँ बॉलिंजर से बाहर था, यहाँ बॉलिंजर से बाहर था, यहाँ तीनों साइड में आप देखेंगे, तीनों जगह पे आप देखेंगे कि बॉलिंजर से बाहर आते ही इसमें एक छोटी मोटी तेज़ी आई थी। ठीक है, तो इस तरह की तेज़ी आपको चाहिए तो इसको यहाँ से बाहर आना थोड़ा बहुत ज़रूरी है। ये वाली जो रेड कैंडल है इसमें ये बाहर नहीं आया था, तो इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये यहाँ से बाई चांस गिरा तो, अ, ये बॉलिंजर लाइन के बाहर आने के बाद ही इसमें थोड़ी सी रिवर्सल दिख सकती है। खैर इसके लिए भी थोड़ा चेक कर लेते हैं इसके फंडामेंटल्स की इसमें रिवर्सल आ सकता है या फिर ये यहाँ से भी नीचे गिर सकता है। ये चेक करना बहुत ही इजी है। इसका एनुअल नेट प्रॉफिट चार्ट देखेंगे और ये बहुत बुरा इसमें रिजल्ट दिख रहा है इस साल का, जो कि 2016 के रिजल्ट से भी बुरा है। ठीक है, तो इससे तो, अ, बिल्कुल ही बाहर हो जाना चाहिए अभी फ़िलहाल के टाइम पे। अ, बहुत सारे अच्छे स्टॉक्स हैं मार्केट में, उस पर ध्यान देना चाहिए। अ, इससे पहले अगर आप देखते तो ऐसा लग रहा था जैसे इसमें कुछ अच्छा हो रहा है, लेकिन अभी इसमें रिजल्ट बहुत बुरे आ गए हैं। न्यूज़ वगैरह में अगर गूगल में चेक करेंगे तो आपको मार्करी, मार्करी, अ, एक कंपनी है, उन्होंने एक्सपेक्टेशन की है कि इंडस टावर डबल हो जाएगा, ठीक है, नेक्स्ट 12 मंथ्स में, तो इसका शेयर डबल हो जाएगा, ऐसा कहना है मार्करी का। लेकिन इसके प्रॉफिट को देख के ऐसा लग नहीं रहा, इसका प्रॉफिट देख के ऐसा लग रहा है कि बहुत बहुत ज़्यादा गिरा हुआ है। एक दूसरा पहलू भी होता है, अगर, अ, कुछ लोग होंगे ना, वो लोग ये सोच रहे होंगे कि अब ये इतना ज़्यादा गिर गया, इससे ज़्यादा ये नहीं गिर सकता। तो नेक्स्ट ईयर के लिए वो क्या करेंगे, अभी इसमें बाइंग कर लेंगे, क्योंकि क्या है ये सपोर्ट पे भी है, है ना। किसने दूसरी बार तीसरी बार ये सपोर्ट पे आया है, हमने चार्ट में देखा। तो जब ये सपोर्ट पे है तो लोग क्या सोचेंगे, कुछ लोग, कि अब ये इससे ज़्यादा नहीं गिरेगा, अब ये इससे ऊपर ही अपने रिजल्ट्स दिखाएगा, तो इसके स्टॉक में भी रिकवरी आ सकती है। और ये गलत भी नहीं है, ये हो भी सकता है, ठीक है। कई सारे स्टॉक्स में ये भी होता है कि बहुत ज़्यादा गिर जाता है, इतना ज़्यादा गिर जाता है कि वहाँ से और ज़्यादा गिरने का स्कोप नहीं बचता है ना। तो अगला जो ईयरली रिजल्ट आएगा वो इससे ज़्यादा अच्छा दिख सकता है, जिससे मार्केट में इसके स्टॉक में रिकवरी आ सकती है। अभी कुछ चीज़ें और चेक कर लेते हैं। मार्केट कैप तो नो डाउट बहुत बहुत ज़्यादा है। इंडस टावर के बारे में जो लोग नहीं जानते, ये भारती एयरटेल से ये रिलेशन रखता है, बिजनेस वगैरह कुछ करता है। I think Bharti Airtel का कुछ स्टेक भी है इसमें, जिसकी वजह से ये कुछ टाइम पहले तक ये बहुत ज़्यादा मार्केट में बना हुआ रहता था, न्यूज़ वगैरह में आते रहता था। तो मार्केट कैप इसका कम नहीं है, लेकिन इसका जो स्टॉक का पीई है वो इसके इंडस्ट्री पीई से ज़्यादा है, मतलब मार्केट में अभी भी इसकी वैल्यूएशन थोड़ी ज़्यादा ही है। लेकिन आरओसीई और आरओई दोनों देखेंगे तो एवरेज से बहुत ज़्यादा कम है, और रिटर्न ओवर फाइव इयर्स देखेंगे तो ऑब्वियसली माइनस में है। हमने देखा था इसका चार्ट कैसा था, ऐसे फॉलिंग था, ठीक है। तो इसमें ऑब्वियसली प्रॉफिट्स तो किसी को हुए नहीं होंगे। और ये कंपनी क्या कर रही है, डिविडेंड में अपना पूरा पैसा बांटती जा रही है। तो इसका मेजर पार्ट किसको जाता होगा, इसका मेजर पार्ट जाता होगा प्रमोटर्स को। तो जो इसके प्रमोटर्स हैं वो डिविडेंड के तौर पे पैसे बटोरते जा रहे हैं। डेट देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा डेट है, 19,185 करोड़ का डेट है। मार्केट कैप बहुत ज़्यादा बड़ा है, लेकिन फिर भी ये डेट भी कम नहीं है। देख सकते हैं पॉइंट नाइन वन का डेट टू इक्विटी रेशियो है। यहाँ से आपको मालूम चल जाएगा कि ये क्या करते हैं। टेलीकम्युनिकेशन में ये transmission line towers and equipments बनाते हैं, ठीक है। तो इसमें ये लीडर है, बहुत ज़्यादा कंपनीज है ही नहीं, दो ही कंपनी है, तो उसमें ये सबसे ज़्यादा ऊपर चलता है। ओपीएम इसका चेक करेंगे तो इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा है इस पर, फिफ्टी फोर से थर्टी फोर बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी गिरावट है ये। तो इसके काम को बहुत अफेक्ट पड़ा है और उसी की वजह से आप इसका नेट प्रॉफिट भी देख सकते हैं कि six thousand three seventy three crore से क्या हो गया, दो हज़ार चालीस करोड़ का। बैलेंस शीट में रिजर्व्स चेक करेंगे तो रिजर्व्स ख़राब हो गए हैं, लेकिन अभी तक इसकी बोरोइंग और फिक्स्ड एसेट ख़राब नहीं दिख रहे, ठीक है। तो इसे टू आउट ऑफ थ्री यहाँ पे मिल जाएगा, लेकिन कुछ ज़्यादा इफेक्टिव भी नहीं है जो भी इसमें पॉइंट इसको मिल रहा है। कैश फ्लो देख सकते हैं इसका कम हुआ है, जो कि अच्छी बात नहीं है। जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट दिखता है वो शेयर होल्डिंग पैटर्न में इसके प्रमोटर्स में दिखता है। इन्होंने क्या किया है, यहाँ से यहाँ पे अपना स्टेक बढ़ाया था, कब, दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो वो काफ़ी पहले की बात है, और तब से वो लोग अपना स्टेक मेंटेन कर रहे हैं, ठीक है। जितना स्टेक उनके पास था उससे ये मेंटेन कर रहे हैं। फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास बहुत अच्छा स्टेक है, 26.62% का स्टेक फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास है, बहुत बड़ी बात है ये। और डीआईआई के पास आप देखेंगे कि जितना स्टेक कुछ साल पहले था उसी को ये लोग थोड़ा बहुत ट्रिम कर रहे हैं, लेकिन लगभग लगभग सेम ही होल्ड ये कर रहे हैं। और पब्लिक जो है इसमें एवरेजिंग करती जा रही है, बहुत थोड़ी पब्लिक इसमें बची है लेकिन वो भी इसमें एवरेजिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से जो ऊपर में फंसे हुए होंगे और इसे नहीं बेचना चाहते होंगे लॉस में, वो लोग इसमें एवरेजिंग कर रहे होंगे इस उम्मीद में कि शायद ये अब ऊपर चला जाए। तो ओवरऑल ये मैं बोलूँगा कि देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स तो इसमें से बिल्कुल ही बाहर चलें, ठीक है, इसमें बिल्कुल ही एंटर करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, Swing Traders जो हैं वो यहाँ पे अपनी रिस्क के हिसाब से यहाँ पे बेट ले सकते हैं। लेकिन अगर ये यहाँ से नीचे जाता हुआ दिखा तो आप मेक श्योर कर लेना कि आप अपना स्टॉप लॉस सही तरीके से लगा लेना ताकि आपको बहुत ज़्यादा लॉस इसमें ना हो, ठीक है। तो इस video में इतना ही। आपके कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मिलते हैं अगले video में।